स्टार्ट करते हैं। Welcome student, आप सभी का KTP Classes में बहुत बहुत स्वागत है। आप लोगों के डिमांड पे हम लोग डिज़ाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर लेकर के आ रहे हैं। मैं हूं प्रशांत पीयूष, बी सिविल। अब सबसे पहले हम लोग सिलेबस को देखते हुए, आप लोग डिप्लोमा 5th सेमेस्टर में हैं, उसके अकॉर्डिंग हमको क्या पढ़ना है, स्टील हमारा क्या होता है, इन सब का नॉलेज हम एक एक करके लेंगे। आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको जो है वो देखना है कि डिज़ाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर वो हमारा उसमें क्या-क्या चीज़ें देखनी है। तो हमको सबसे पहले कोई भी टॉपिक हम पढ़ने जाते हैं, कोई भी सब्जेक्ट पढ़ने जाते हैं, तो उसका इंट्रोडक्शन जानना ज़रूरी है कि उस सब्जेक्ट को हम क्यों पढ़ रहे हैं, उस सब्जेक्ट के पीछे क्या ऐसा थ्योरी था, क्या ऐसा स्टोरी था जो हमको पढ़ने पे मजबूर किया गया। तो हम लोग उसके पहले देखते हैं कि हमारा जो सिलेबस है वो क्या बोलता है। हमारा सिलेबस बोलता है कि हमको देखना है हमारा कौन-कौन सा सेक्शन स्टील में यूज होता है। अब ये सेक्शन क्या है, उसके पहले सिलेबस ये हमारा हो गया, ये आपके सामने सिलेबस दिख रहा है, आप इसको अपने गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं। S B T syllabus for fifth semester Bihar. अब आपको जो है कौन से बुक को रेफर करना है इस सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए, तो आप लोग अपना रेफरेंस बुक एस के दुग्गल ले सकते हैं। आप लोग जो है अपना रेफरेंस बुक एस के दुग्गल को फॉलो कर सकते हैं। ऐसे आप ए के उपाध्याय कैटसन पब्लिकेशन का भी ले सकते हैं। और जो आप लोग के डिप्लोमा सिलेबस के लिए जो सबसे बेस्ट बुक जिसको कहा जाता है वो है आपका रितु पब्लिकेशन। आपके डिप्लोमा सब्जेक्ट के लिए जो सबसे बेस्ट आपका बुक है, जिसमें फुल सिलेबस आपका कवर्ड होता है, बस उसमें चीज़ों को इलेबरेट नहीं किया जाता, उसके लिए हम हैं। और आपको वो बुक पढ़ना है, वो है रितु पब्लिकेशन। अब हम लोग जो है आगे की ओर बढ़ते हैं। ये हमारा कुछ सिलेबस है कि इसमें कनेक्शन क्या होता है, टेंशन मेंबर क्या है, कंप्रेशन मेंबर क्या है, रूफ ट्रस क्या होता है, बीम क्या है, कॉलम बेस क्या है, इन सबको हम लोग एक एक करके सिलसिलेवार ढंग से आगे की ओर बढ़ेंगे। अब जब हम आए हैं डिज़ाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर को पढ़ने, तो सबसे पहले हम जानते हैं कि हमारा स्टील है क्या। What is design of steel structure and why we going to study this subject. ये हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर स्ट्रक्चर की बात करें तो स्ट्रक्चर जो है हमारा कॉम्बिनेशन होता है बीम एंड कॉलम का। हमारा स्ट्रक्चर जो होता है वो कॉम्बिनेशन होता है बीम एंड कॉलम का, और जो जिसका हम डिजाइन किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए करते हैं, वो हमारा स्पेसिफिक पर्पस जो होता है वो होता है लोड को ट्रांसफर करना।
हमारा स्ट्रक्चर जो है वो कॉम्बिनेशन है बीम एंड कॉलम का, जिसको हम डिजाइन कर रहे हैं किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए। यहाँ पे यही बात ये कहता है डिजाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर। हम स्टील स्ट्रक्चर का डिजाइन करने जा रहे हैं और किस लिए करने जा रहे हैं, तो हम लोग जो ट्रांसफर ऑफ लोड आएगा, जो हमारा लोड का ट्रांसफ़र होगा हमारे स्ट्रक्चरल मेंबर पे, उसके एनालिसिस के लिए, उसके डिज़ाइन के लिए, उसके बारे में पूरी की पूरी जानकारी लेने के लिए हम लोग ये सब्जेक्ट पढ़ने जा रहे हैं। यहाँ पे हमने एक टर्म दिया है, structure means combination of beams and column. Combination means क्या? हमारे पास ये अगर हम बात करें, ये हमारा बीम सेक्शन है और अगर इधर में हमारा अगर ये कॉलम सेक्शन है, तो ये बीम और कॉलम सेक्शन का यहाँ पे जो कॉम्बिनेशन हो रहा है, बीम और कॉलम सेक्शन का यहाँ पे जो कॉम्बिनेशन हो रहा है, ये एक इक्विलिब्रियम कंडीशन को हमारा सेटिस्फाई करना चाहिए। ये जो है हमारा इक्विलिब्रियम कंडीशन को सेटिस्फाई करना चाहिए। अब ये इक्विलिब्रियम कंडीशन क्या है? हम लोग फर्स्ट ईयर से डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर के सब्जेक्ट पढ़ते आ रहे हैं। हमने मैकेनिक्स पढ़ा, जिसमें हमने फोर्स सिस्टम की बात की, जिसमें हमने फोर्स सिस्टम की बात की। हमने पढ़ा मॉस, मैकेनिक्स ऑफ स्ट्रक्चर, जिसमें स्ट्रक्चर के ऊपर स्ट्रेस स्ट्रेन क्या होता है उसके बारे में जाना। हम लोग shear force, bending moment diagram के बारे में जाना। वहीं पे हम लोग ये जो हमारा मैकेनिक्स था, जहाँ पे हमने फोर्स के बारे में जाना, वहीं पे हमने पढ़ा था इक्विलिब्रियम कंडीशन। हमारा कोई भी बॉडी अगर उसको स्टेबल रहना है, अगर उसको इक्विलिब्रियम में रहना है, तो उसको तीन इक्वेशन को फॉलो करना होगा। उसको तीन डायरेक्शन में उसके इक्वेशन को फॉलो करना होगा, और वो होता है समेशन ऑफ एफ एक्स बराबर zero. Summation of F x बराबर जीरो कहने का मतलब क्या है? मान लीजिए कि हमारे पास एक बीम है, इसके ऊपर अलग-अलग तरीके से बहुत सारा हॉरिजॉन्टल फोर्स लग रहा है।
कलर कलर चेंज कर लीजिए सर। हाँ ये ग्रीन कर लीजिए, ब्लू कर लीजिए। हाँ ये वाला। ये थोड़ा दोबारा बता दीजिए क्योंकि कलर शो नहीं है।
इक्विलिब्रियम कंडीशन का मतलब क्या हुआ? इक्विलिब्रियम कंडीशन का मतलब हुआ समेशन ऑफ एफ एक्स बराबर zero. Summation of F x कहने का मतलब कि किसी भी बीम के ऊपर अगर हमारे पास ये बीम है और इसके ऊपर अगर डिफरेंट डिफरेंट हॉरिजॉन्टल फोर्स लग रहा है, हम कहते हैं ए है, बी है, सी है, डी है, इन सबको अगर जोड़ते हैं तो सबका सम जो है वो मिलकर के होना चाहिए जीरो। इसको हम बोलेंगे हॉरिजॉन्टल फोर्स बराबर जीरो। ये एक इक्विलिब्रियम कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा, जिससे हमारा स्ट्रक्चर जो हो वो इक्विलिब्रियम में रहे, स्टेबल पोजीशन में रहे।
दूसरा जो है वो है समेशन ऑफ एफ वाई बराबर zero, means summation of all the force in the vertical direction must be zero. Suppose in this beam there is a vertical reaction, then we say कि the summation of all the vertical reaction acting on the beam must be equals to zero, must be equals to zero. We also say कि summation of moment at any point say A is equals to zero, means जब हमारा बॉडी इक्विलिब्रियम कंडीशन में होगा तो उसके ऊपर आने वाले जितने भी मोमेंट होंगे उन सब का समेशन जीरो होना चाहिए। तो ये हुई बातें हमारे लोड स्ट्रक्चरल स्टील के बारे में कि स्टील हमारा क्या होता है, उसमें कॉम्बिनेशन क्या होता है, ये इक्विलिब्रियम कंडीशन क्या होता है। हम जब भी किसी स्ट्रक्चर को डिज़ाइन करने जाते हैं, हम जब भी किसी बिल्डिंग की बात करते हैं, जब भी किसी बीम्स की बात करते हैं, जब भी किसी ब्रिज की बात करते हैं, तो हमको सारा का सारा स्ट्रक्चर स्टेबल मोड में होना चाहिए। ऐसा ना हो कि स्ट्रक्चर आज बनाए और कल के डेट में जाकर के वो टिकने लायक ना रहे। इसलिए हम लोग को सारा का सारा इक्विलिब्रियम कंडीशन ये जो है हमको इसको सेटिस्फाई कराते हुए आगे बढ़ना होगा। अब जैसा कि हम पहले भी बताए कि हम लोग जो स्टील स्ट्रक्चर पढ़ रहे हैं उसका मोटो क्या है, उसका मोटो है कि हम लोग जो स्टील स्ट्रक्चर का डिज़ाइन बना रहे हैं, जो हम अलग-अलग मेंबर बना रहे हैं, वो सारा का सारा क्या करे, वो एक स्पेसिफिक पर्पस को फॉलो करे। और वो पर्पस क्या है हमारा, लोड को ट्रांसफ़र करना, लोड को ट्रांसफ़र करना। और ये लोड हमारे पास ऐसा नहीं है कि सिर्फ डेड लोड और लाइव लोड होगा। ये आने वाले जो स्लाइड्स हैं उसमें आपको लोड्स के बारे में बताया गया है, वहाँ पे different different types of load आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट स्लाइड में हम चलते हैं। अब है कि हमारा स्ट्रक्चर का टाइप क्या होता है। हम जो स्ट्रक्चर पढ़ेंगे वो कैसा स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, क्या हम सिंपल एक इस तरीके से रेक्टेंगुलर स्ट्रक्चर की बात करेंगे या फिर सर्कुलर स्ट्रक्चर की बात करेंगे, आखिर स्ट्रक्चर हमारा होगा कैसा। तो स्ट्रक्चर को अगर क्लासीफाई करना है तो उसके लिए हमको कुछ बेसिस रखना होगा, कोई हमारा बेस होना चाहिए। वो बेस क्या होगा, वो होगा उसका ज्योमेट्री, उसका ज्योमेट्री का शेप कैसा है वो हमारा बेस होगा। हम लोग किस मटेरियल को यूज कर रहे हैं वो होगा, और कौन सा सपोर्टिंग सिस्टम है वो होगा। अब ये शेप ऑफ ज्योमेट्री की बात करें तो हमारे पास जो स्ट्रक्चर है वो हमको सेल स्ट्रक्चर मिलता है। जो हमारा वाटर टैंक, जो हमारा वाटर टैंक होता है वो हमारा सेल स्ट्रक्चर होता है, उसको हम सेल स्ट्रक्चर बोलते हैं। इसके बाद हमको देखने को मिलेगा फ्रेम्ड स्ट्रक्चर, हमको देखने को मिलेगा फ्रेम्ड स्ट्रक्चर।
जब आप बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन पढ़ रहे होंगे उसमें आप दो टॉपिक पढ़े होंगे, load bearing structure and framed structure. ये फ्रेम्ड स्ट्रक्चर क्या होता है कि इसमें हमारा सारा का सारा जो लोड है वो बीम कॉलम से होते हुए हमारा फाउंडेशन पे ट्रांसफ़र होता है। तो वो ये भी जो है हमारा ज्योमेट्री पे डिपेंड करता है। जब हम स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो ये फ्रेम्ड स्ट्रक्चर जो है ये हमारा शेप ऑफ ज्योमेट्री है। अगर हम इसको बनाने जाए इसका कोई नॉर्मल फिगर, तो ये कुछ इस तरीके से हमको देखने को मिलेगा। अगर हम ये बोलते हैं कि ये हमारा वन स्टोरी बिल्डिंग है, तो यहाँ पे हमको ये इसका अगर ये बीम कहलाएगा, ये हमारा कॉलम कहलाएगा, तो ये हमारा फ्रेम्ड स्ट्रक्चर है। यहाँ पे नीचे वाले स्लाइड में हमने एक फ्रेम्ड स्ट्रक्चर का एग्जाम्पल आपको दे करके रखा है। ये रहा आपका इस तरीके से, ये स्टील स्ट्रक्चर का एक फ्रेम्ड स्ट्रक्चर है। अगर हम आरसीसी की बात करेंगे तो जो आप घर में रहते हैं, जिस घर में आप रहते हैं वो अगर उसमें बीम और कॉलम का यूज़ किया गया है तो वो आपका फ्रेम्ड स्ट्रक्चर है। इसी तरीके से हम लोग जो स्ट्रक्चर स्टील है, ये फ्रेम्ड स्ट्रक्चर और कहाँ-कहाँ देखने को मिलेगा, तो हमको बहुत सारे इंडस्ट्रीज़ में, बहुत सारे फैक्ट्रीज़ में, इन सब जगहों पे हम लोग ये फ्रेम स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। इन सब का डिटेल जो है हम आने वाले क्लास में आपको देंगे। अब बात करें मटेरियल यूज़ की। अब हम अगर बात करें मटेरियल यूज़ की, तो हम लोग कौन-कौन मटेरियल यूज़ करके अपने स्ट्रक्चर को बनाते हैं। तो हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल को यूज़ करके जो स्ट्रक्चर बनाते हैं, तो हमने पहले पढ़ा था कि हम लोग ब्रिक का यूज़ करके स्ट्रक्चर बनाते हैं। जब हड़प्पन सिविलाइजेशन थी, मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन थी, उन सब, उन सब जगहों पे हम लोग ब्रिक का यूज़ करते थे, हम लोग ब्रिक का यूज़ करते थे। तो उस समय का जो स्ट्रक्चर था वो ब्रिक स्ट्रक्चर था। उसके बाद जब टेक्नोलॉजी डेवलप हुई, जब हमारा सीमेंट एग्जिस्टेंस में आया, तो हमने कंक्रीट की ओर बढ़ा, हम लोग कंक्रीट स्ट्रक्चर की ओर बढ़े। उसके पहले जो हमारा हिलीज एरिया है वहाँ पे हम लोग टिम्बर स्ट्रक्चर बनाते हैं। उसके बाद अब और जब हमारे टेक्नोलॉजी डेवलप हो चुका है तो हम लोग स्टील स्ट्रक्चर की ओर बढ़ चुके हैं। आप लोग को बड़े-बड़े मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में ग्लास का स्ट्रक्चर भी देखने को मिलेगा, पर उसका जो फाउंडेशन होगा वो हमारे कंक्रीट और स्टील के ऊपर बेस्ड होगा। तो ये हम लोग डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल का यूज़ करके स्ट्रक्चर को क्लासीफाई करते हैं। इसके बाद बात होती है हमारी सपोर्टिंग सिस्टम की, कि हम जो स्ट्रक्चर बना रहे हैं उसको सपोर्ट करने वाला कौन है। तो अगर सपोर्टिंग सिस्टम की बात करें तो हमको प्लेट्स हो सकता है, प्लेट्स दिख, दिख सकता है, हमको केबल स्ट्रक्चर दिख सकता है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर जो है हमको देखने को मिलेगा। जैसे हमारा केबल सस्पेंशन ब्रिज, अगर आप हरिद्वार गए हैं वहाँ पे हमारा ऋषिकेश झूला, वो आपका केबल सस्पेंशन ब्रिज है, केबल ब्रिज है। अगर हम हड़प्पा ये सॉरी कोलकाता की बात करें तो कोलकाता में हावड़ा ब्रिज है, वहाँ आपका ट्रस ब्रिज है, वो आपका सपोर्टिंग सिस्टम है। तो इन सब का यूज़ करके, इन सब के बारे में जान करके हम डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर के बारे में जान सकते हैं। आपके आँख के सामने जितने भी स्ट्रक्चर दिखते हैं वो किसी न किसी इस क्लासिफिकेशन को फॉलो करते होंगे। इसके बाद चलिए हम लोग हमारा स्ट्रक्चरल स्टील का टाइप क्या-क्या होता है, हम लोग कि-, कितने टाइप का स्ट्रक्चरल स्टील यूज़ करते हैं। तो वो है हमारा कार्बन स्टील, मतलब कार्बन का परसेंटेज है इसमें कुछ। High strength carbon steel, carbon का परसेंटेज जो वेरी है, यहाँ पे मान लीजिए हम कहते हैं 0.2% कार्बन होगा, जिसको हम लो कार्बन स्टील बोल रहे हैं। हाई स्ट्रेंथ कार्बन स्टील यहाँ पे हम बोल सकते हैं 0.3% है। ये ऐसे कर करके हमारा कार्बन का परसेंटेज वेरी होता है और हम लोग जो है अपना स्ट्रेंथ जो है देखते जाते हैं। हाई स्ट्रेंथ का मतलब हुआ कि अब जो है हमारे ज़्यादा लोड पे भी हमारा स्टील जो है विथस्टैंड कर रहा है, उस लोड को सह रहा है, डिफॉर्मेशन उसमें कम हो रहा है। ये सारी चीज़ें हमको देखने को मिलेगा। फिर medium and high strength carbon steel, इन सब का परसेंटेज हम आपको आने वाले क्लास में डिटेल में देंगे कि हमको लो कार्बन स्टील में कितना परसेंट होता है, हाई स्ट्रेंथ कार्बन स्टील में कितना परसेंट होता है, medium and high strength carbon steel में क्या होता है, वेदरिंग स्टील क्या होता है, ये फायर रेजिस्टेंट स्टील क्या होता है। वेदरिंग स्टील का मतलब ऑल वेदर में हमारे स्टील को ऐसा तो नहीं है कि रूम में बंद करके रहना है, उसको जो है विंड, टेम्परेचर, सन, रेन, इन सबको झेलना है। तो उसके लिए उसमें हमारा उसका क्या कंडीशन होगा, कितना कार्बन परसेंटेज होगा। फायर रेजिस्टेंस, अगर हमारा कहीं पे स्ट्रक्चर में आग लगता है तो स्टील क्या उसको विथस्टैंड कर पाएगा, क्या उसको सह पाएगा, इन सब का जानकारी हम लोग लेंगे। तो different different type of structural steel हमारे पास होता है जो यहाँ पे आपके पास गिवन है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्लास में चलते हैं कि हमारा स्ट्रक्चरल स्टील का जो सेक्शन जो हम यूज़ करने वाले हैं वो हमारा सेक्शन कैसा होगा। तो वो हमारा सेक्शन जो होता है वो रॉल्ड बीम आई सेक्शन कहलाता है। अब ये सेक्शन कैसे बनता होगा, तो ये मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के थ्रू इसको बनाया जाता है। हमारा रॉल्ड बीम आई सेक्शन है, चैनल है, एंगल है, टी सेक्शन है, रॉल्ड स्टील बार्स हैं, रॉल्ड स्टील टैबुलर सेक्शंस हैं, प्लेट्स हैं, स्ट्रिप्स हैं, फ्लैट्स हैं। ये सारा का सारा हमारा स्ट्रक्चरल स्टील सेक्शन है। इन सब का यूज़ हम लोग डिफरेंट डिफरेंट स्टील स्ट्रक्चर में करते हैं। ये सारा का यूज़ हम लोग को देखने को मिलेगा। ट्रस ब्रिज में हम लोग तुम आपका रॉल्ड स्टील यूज़ कर सकते हैं, चैनल सेक्शन यूज़ कर सकते हैं। ये सारा का सारा आपको देखने को मिलेगा। इन सब का कुछ फिगर जो है मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ, जैसे रॉल्ड बीम आई सेक्शन। यहाँ पे देखिए, ये जो बीम है ये हमको यहाँ पे आई के रूप में देखने को मिल रहा है, इसलिए इसको हम बोल रहे हैं I section. ये हमारा है रॉल्ड बीम आई सेक्शन। यहाँ पे हमको आई के शेप में, आई का शेप में यहाँ पे जो दिख रहा है, इसलिए इसको हम I section बोल रहे हैं। इसके बाद हमारा चैनल सेक्शन, यहाँ पे जो बीम है ये हमारा इस तरीके से, ये एक चैनल के वे में है, इसलिए इसको हम चैनल सेक्शन बोल रहे हैं। ये सारा का सारा मैन्युफैक्चरिंग जो है तो आपका अलग-अलग तरीके से किया जाता है, अलग-अलग कार्बन परसेंटेज से किया जाता है। ये आपका चैनल सेक्शन में ये क्या है, ये लेंथ क्या है, ये एंगल क्या है, इन सब के बारे में डिटेल हम आपको देंगे।
इसके बाद यहाँ पे एंगल सेक्शन दिख रहा है, ये दिख रहा है कि ये बीम कुछ ऐसे जा करके हमको ऐसे हो गया है, मतलब ये कुछ एंगल के साथ हमको यहाँ देखने को मिल रहा है, तो इसलिए इसको हम एंगल सेक्शन बोल रहे हैं। इसके बाद अब हमारे पास टी सेक्शन, यहाँ पे जो शेप है हमारे बीम का, हमारा जो सेक्शन है वो टी शेप में है, कुछ इस शेप में हमको देखने को मिल रहा है, इसलिए इसको हम टी सेक्शन बोलेंगे। तो ये डिफरेंट डिफरेंट हमारा स्टील का सेक्शन है जिसके हमको बारे में पढ़ना है। इन सब का डिटेल, ये स्टील सेक्शन का स्ट्रेंथ कितना होगा, इस स्टील सेक्शन में कार्बन परसेंटेज कितना होगा, इसका लेंथ क्या होगा, ये इसका किस तरीके से बनाएंगे, ये सारा का सारा चीज़ मैं आपको आने वाले क्लास में दूंगा। अब रॉड स्टील बार, ये आपको हमेशा दिखता होगा टीएमटी बार्स के रूप में, TMT bars, mild steel bars, ये आपको हर जगह पे देखने को मिलेगा। ये बार्स जो है आपके घर में, आपके छत में यूज़ किया हुआ है, आपके बीम में यूज़ किया हुआ है, आपके कॉलम में यूज़ किया गया है, आपके इवन फाउंडेशन में यूज़ किया गया है। तो ये रॉड स्टील बार्स, ये क्या है, यहाँ पे रॉल शेप में है, सर्कुलर शेप में है, ये आपका आगे की ओर इस तरीके से गया है, सिलेंड्रिकल शेप, सर्कुलर इसका क्रॉस सेक्शन है। यहाँ पे ये कुछ इस तरीके से हमको देखने को मिल रहा है, इसको हम डिफॉर्म्ड बोलते हैं। अब ये डिफॉर्म्ड बार क्या होता है इसके बारे में हम लोग आने वाले क्लास में देखेंगे। इसके बाद हमारे पास है रॉड स्टील टैबुलर सेक्शन, जहाँ पे हमारा पाइपलाइन होता है, जहाँ पे हमको केमिकल्स, हमको वाटर, सीवेज, इन सब के लिए, इन सब जगहों पे हम लोग ये रॉड स्टील टैबुलर सेक्शन का यूज़ करते हैं। और ये कोरोजन रेजिस्टेंस होता है, इसमें कोरोजन को हम लोग रेजिस्ट करवा के रखते हैं। ऐसा नहीं है कि इस स्ट्रक्चर का यूज़ करेंगे तो इसमें कोरोजन होगा, इसके लिए हम लोग प्रॉपर इसका मेंटेनेंस, प्रॉपर इसका फैब्रिकेशन सब करके देते हैं। इसके बाद हमारे पास जो है रॉड स्टील प्लेट्स, बड़े-बड़े स्ट्रक्चर में आपको ये स्टील प्लेट्स कुछ इस तरीके से दिखेंगे। जब हम लोग प्लेट की बात करेंगे, जब हम लोग जॉइंट की बात करेंगे तो कुछ इस टाइप से मेंबर हमको देखने को मिलेगा। आपके रेलवे प्लेटफॉर्म पे इस प्लेट का यूज़ किया जाता है। जब हम लोग कॉलम को इरेक्ट करते हैं, जब हमारा ऊपर में जो रूफ ट्रस होता है, रूफ ट्रस में यहाँ पे जो कॉलम है, इससे यहाँ पे कनेक्शन के लिए ये प्लेट्स का यूज़ किया जाता है। तो रॉड स्टील प्लेट्स हमको वहाँ पे देखने को मिलेगा, तो इसके बारे में भी हम लोग देखेंगे। इसके बाद हमारे पास है रॉड स्टील स्ट्रिप्स। ये स्ट्रिप्स का यूज़ हम लोग अलग-अलग मेंबर में, जहाँ पे हमको थिकनेस जो है अपने स्टील का कम रखना है, वहाँ पे ये स्ट्रिप के रूप में यूज होगा। आपके बहुत सारे रेलवे। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो है हमारा लोड। लोड जो होता है वो डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन का लोड हमारे स्ट्रक्चर पे आता है। एक आता है डेड लोड, एक आता है लाइव लोड, एक आता है विंड लोड, फिर आता है आपका स्नो लोड, फिर आपका अर्थक्वेक और सेस्मिक लोड, ये सारा का सारा डिफरेंट लोड हमारे स्ट्रक्चर पे लगता है और हमारा स्ट्रक्चर इसके, इस लोड को बियर कर सके, ड्यूरेबल हो, इसको स्ट्रेंथ को अपना सह सके, इसके लिए हमको इसका एक I S code भी देखना होता है। डेड लोड का जो हमारा I S code है वो है I S eight seventy five part one. Live load का जो I S code है वो है I S eight seventy five part two. Wind load I S eight seventy five part three. Snow load I S eight seventy five part four. अब आपके मन में सवाल, सवाल होगा कि ये डेड लोड और लाइव लोड, ये wind load, snow load, seismic load, ये सब है क्या? जो हमारा सेल्फ वेट होता है स्ट्रक्चर का, जो हमारा सेल्फ वेट होता है स्ट्रक्चर का, उसको हम बोलते हैं डेड लोड। मतलब ये आपका फिक्स लोड होगा, ये डेड लोड जो होगा ये फिक्स रहेगा, ये कभी भी मूवेबल पोजीशन में नहीं रहेगा। एक बार जो लोड आपने स्ट्रक्चर को दे दिया वो फिक्स रहेगा, वो कहीं इधर-उधर नहीं जाएगा। लाइव लोड की अगर बात की जाए तो लाइव लोड क्या होता है? एक हमारा इम्पोज लोड होता है, एक सुपर इम्पोज लोड होता है। लाइव लोड, इम्पोज लोड किसको कहेंगे? जो हम अभी इस प्लेटफॉर्म पे खड़े हैं, हम अब आज हैं आपके सामने, कल नहीं रहेंगे। उसके बाद ये कहलाएगा इम्पोज लोड। जो हमारा क्लासरूम है उसमें जो फर्नीचर दिखने को मिलता है वो हमारा इम्पोज लोड है। आप स्टूडेंट, आप अगर किसी फ्लोर पे जा रहे हैं वो आपका इम्पोज लोड है। अगर हम सुपर इम्पोज लोड की बात करें अपने स्ट्रक्चर में, तो जैसे हम मान लीजिए ये हमारा पैनल यहाँ पे जो दिख रहा है, ये हमने क्या किया है, सुपर इम्पोज कर दिया है, तो ये आपका सुपर इम्पोज लोड आ रहा है। आपके घर में एसी लगा है, वो आपका एक सुपर इम्पोज लोड है। आपके ऊपर में फैन लगा है, वो सुपर इम्पोज लोड है। इस टाइप का जो लोडिंग कंडीशन है वो हम लोग लाइव लोड में कंसिडर करते हैं। इसके बाद हमारा विंड लोड, हम लोग जानते हैं आए दिन हमारे जितने भी कोस्टल एरियाज हैं उसमें जो है आपको चक्रवात, तूफान, ये सब साइक्लोन्स आते रहते हैं और ये सारा का सारा जो है एक लोड के रूप में हमको देखने को मिलता है। अगर विंड की बात करें, अगर आप हाईएस्ट स्पीड से अगर आपका विंड चल रहा है तो हमारे स्ट्रक्चर को वो डैमेज कर सकता है, तो उसके लिए उसका भी कंसिडरेशन हमको करना है कि आखिर कितना विंड लोड के लिए हमारा स्ट्रक्चर जो है स्टेबल रहेगा, कितना लोड के लिए वो विथ स्टैंड करेगा। उसके लिए हम जो I S पढ़ते हैं वो I S code है हमारा I S eight seventy five part three. अब जहाँ पे हमारा कोल्ड कंट्रीज़ हैं, जहाँ पे हमारा बर्फ़ पड़ता है, वहाँ पे आता है स्नो लोड। आप यूके में चले जाइए, आप यूएसए में चले जाइए, जहाँ पे आपको ये बर्फ़बारी देखने को मिलेगा, उसका भी लोड हमको स्ट्रक्चर के ऊपर कंसिडर करना पड़ता है। आप अगर इंडिया की बात करें तो हम लोग कुल्लू, मनाली, इन सब जगहों पे जाते हैं तो वहाँ पे स्नोफॉल होता है और इस स्नोफॉल का एक लोड आता है। उस लोड को भी हमको अपने स्ट्रक्चर के डिज़ाइन में कंसिडर करना पड़ता है और उसका जो कोड है वो हम लोग लेते हैं I S eight seventy five part four.
आपको ये भी पता होगा, आए दिन हम लोग जो है अर्थक्वेक से ग्रसित रहते हैं। हमारा कुछ डिफरेंट डिफरेंट जोन है। भारत में हम लोग अर्थक्वेक जोन की बात करते हैं जो 4 या 5 डिफरेंट जोन है, उसमें हमारा अर्थक्वेक का जो लोड लग रहा है, जिसको हम सिस्मिक लोड भी कहते हैं, वो आता है और वो हमारे स्ट्रक्चर को डैमेज करता है। आपको 2001 में जो भुज में आपका अर्थक्वेक आया, उसके कारण हम लोग का बहुत सारा स्ट्रक्चर डैमेज हुआ। अब उस अगर हम, हम लोग वहाँ पे अर्थक्वेक रेजिस्टेंस बिल्डिंग बनाए होते तो उतना डैमेज नहीं होता, हमारा इकोनॉमी वेस्ट नहीं होता। तो ये सारा का सारा जो लोड का क्राइटेरिया है, ये सब कुछ जो हम लोग कंसिडर कर रहे हैं, ये हम लोग इसलिए कंसिडर करते हैं कि हमारा स्ट्रक्चर जो है सेफली लॉन्ग टर्म ड्यूरेशन के लिए खड़ा रहे और हम लोग अपना इकोनॉमी को मेंटेन कर सकें। हम लोग जो भी स्ट्रक्चर बनाते हैं उस स्ट्रक्चर के बनाने के पीछे रीज़न होता है कि वो स्ट्रक्चर हमारा ड्यूरेबल हो, वो स्ट्रक्चर हमारा स्टेबल हो, जिससे कोई भी डैमेज हमको देखने को ना मिले, हमारा जाल माल का कोई भी नुकसान ना हो। अगर हम बात करें सेस्मिक लोड और अर्थक्वेक लोड की, तो इसके लिए हम कौन सा I S code देखते हैं? तो उसके लिए हमारा जो I S code है वो है I S eight ninety three two thousand two, जिसमें हम लोग पार्ट 1 देखेंगे। इसके लिए हम लोग पार्ट 1 का कोड देखेंगे। अर्थक्वेक के ऊपर आपका जो डिज़ाइन है वो एक अलग तरीके से होता है। जब हमारा स्ट्रक्चर जब बनता है अर्थक्वेक रेजिस्टेंस बिल्डिंग, उसमें हम लोग बियरिंग का यूज़ करते हैं। उस बियरिंग से क्या होता है कि पूरा का पूरा स्ट्रक्चर जो है हमारा वो एक साथ आपको मूव करता हुआ नजर आएगा। आपको नीचे में हम लोग कुछ इस तरीके से बॉल बियरिंग्स यूज़ करते हैं। जब हमारा अर्थक्वेक आता है तो ये स्ट्रक्चर जो है इसके साथ थोड़ा-थोड़ा इधर-उधर मूव करता है, जिससे क्या होता है कि हमारा स्ट्रक्चरल डैमेज नहीं होता, हमारा बिल्डिंग उस चीज़ को अर्थक्वेक को रजिस्ट कर लेता है। अगर हाई इंटेंसिटी का मैग्नीट्यूड का हमारा अगर अर्थक्वेक आए तो हम लोग उसको कंसिडर करते हैं और उसके अकॉर्डिंगली जो है हम लोग अपना बिल्डिंग का डिज़ाइन करते हैं। अब रहा सवाल कि सर आपने लोड का तो कोड बताया, पर हम लोग जो स्टील स्ट्रक्चर पढ़ेंगे उसके लिए हम कौन सा कोड फॉलो करेंगे? तो हम लोग जो है I S code 800 1984 working stress method के लिए, जिसको हम डब्ल्यू एस एम के नाम से जानते हैं, और I S code 800 2007 L S M के लिए, जिसको लिमिट स्टेट मेथड कहा जाता है, इसका हम कोड को फॉलो करेंगे। और ये कोड जो है आपके ऐप पे अवेलेबल होगा, आप वहाँ से इसको देख सकते हैं, उसको पढ़ सकते हैं। इसके बाद अब ये लोड का जो कॉम्बिनेशन है ये अलग-अलग कॉम्बिनेशन है। अगर हम लोड के कॉम्बिनेशन की बात करें तो हमारे पास dead load plus live load भी आ सकता, हमारे पास dead load plus live load plus wind load भी आ सकता, हमारे पास dead load plus live load plus आपका अर्थक्वेक लोड भी आ सकता।
इसके साथ साथ हमारे स्ट्रक्चर के ऊपर जब हम स्ट्रक्चर को इरेक्ट कर रहे होते हैं, जब स्ट्रक्चर को ऊपर की ओर लेके जा रहे होते हैं, उस समय हमारे पास एक और लोड लगता है जिसको हम बोलते हैं इरेक्शन लोड, जिसको हम बोलते हैं इरेक्शन लोड। अब ये इरेक्शन लोड को भी हमको अपने डिज़ाइन में कंसिडर करना है। हमको पता है कि स्टील हमारा एज ए स्ट्रक्चरल मेंबर हम यूज़ करने जा रहे हैं, पर उस स्टील के इरेक्शन में भी तो हमको कोई ना कोई लोडिंग आएगा, तो हम उसको भी कंसिडर करेंगे, इसका भी जानकारी हम आगे लेंगे। तो ये सारी की सारी जो कहानियाँ हैं हम लोग जो अभी तक देखे हैं, इसमें हमने देखा कि हमारा स्टील क्या होता है, ठीक है। स्टील है आपका क्या है, एक अलॉय है जिसमें हम लोग आयरन और कार्बन इन दोनों को मिलाकर बनाते हैं। हम लोग डिफरेंट डिफरेंट कार्बन के परसेंटेज को वैरी करते हैं, हम लोग डिफरेंट परसेंटेज को वैरी करके अलग-अलग आपका स्टील का मेंबर बनाते हैं, जिसमें आपका low carbon steel, high carbon steel, medium carbon steel, ये हमको देखने को मिलेगा और इन सब का डिटेल जो है हम आने वाले क्लास में आपको देंगे। अब रहा सवाल कि सर हम लोग स्टील स्ट्रक्चर जब बना रहे थे तो हम लोग स्टील स्ट्रक्चर को एज ए स्ट्रक्चरल मटेरियल जब लिया तो उसका एडवांटेज क्या था। कोई भी काम हम करते हैं तो बिना एडवांटेज और डिसएडवांटेज के नहीं करते, हमको उसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज दोनों देखना होता है। तो अगर हम एडवांटेज की बात करें एज कंपेयर टू आपका आरसीसी स्ट्रक्चर रेनफोर्स सीमेंट कंक्रीट, अगर हम एडवांटेज में देखें तो ये क्या है, ये हमको हाई स्ट्रेंथ देता है पर यूनिट वेट, अपना पर यूनिट वेट के हिसाब से ये आपको हाई स्ट्रेंथ देगा। उसके बाद ये ज़्यादा डक्टाइल है, हाई डक्टिलिटी है। डक्टिलिटी का मतलब क्या होता है कि it can be converted into thin wires. Ductility is a property of material by which a material can be converted into thin wire. तो ये ज़्यादा डक्टाइल है, ज़्यादा डक्टाइल है तो हमको इसमें डिफॉर्मेशन कम देखने को मिलेगा, हमको ज़्यादा समय तक ये लोड को रेजिस्ट करेगा। इसका डिप्रिसिएशन लो है। डिप्रिसिएशन लो का मतलब क्या हुआ कि अगर हम इसकी बात करें स्ट्रक्चरल स्टील, स्ट्रक्चरल मटेरियल की, अगर हम इसको प्रॉपरली मेंटेन करें तो हम इसको लंबे <coughs> लंबे समय तक यूज कर सकते हैं। और साथ ही साथ जब इसको हम वापस में स्क्रैप के रूप में अगर हम यूज़ करें तो हमको उससे भी कॉस्ट मिलता है, उससे भी हमको मुनाफा ज़्यादा होता है, इसलिए हम बोलते हैं कि इसका डिप्रिसिएशन लो है। साथ ही साथ हम अपने इस स्टील को हम different different shape and size में हम रोल्ड कर सकते हैं। जैसे हम लोगों ने देखा कि हमारे पास I section था, हमारे पास टी सेक्शन था, हमारे पास चैनल सेक्शन था। ये सारा का सारा जो सेक्शन था इसको हमने क्या किया, डिफरेंट शेप एंड साइज में चेंज कर दिया। हम लोग एंगल सेक्शन की भी बात किए, हम लोग प्लेट भी बनाए, तो ये सारा का सारा एडवांटेज है। इसके बाद इसको हम ईजिली फैब्रिकेट कर सकते हैं। अगर हम इसमें फास्टनिंग की बात करें, अगर स्टील को दो स्टील प्लेट है उसको अगर ज्वाइन करना है तो उसको ज्वाइन करने के लिए हमको फैब्रिकेशन आसान है। हम चाहे तो रिवेटिंग कर सकते हैं, हम चाहें तो इसको वेल्डिंग कर सकते हैं। अब ये रिवेटिंग क्या होता है, ये वेल्डिंग क्या होता है, ये हम आने वाले क्लास में आपको डिटेल में बताएंगे। इसके बाद इसका इनडिफिनिट लाइफ है, ये आपको लॉन्ग टर्म के लिए दिखेगा अगर हम इसको प्रॉपरली मेंटेन करें। अगर हम इसको प्रॉपरली मेंटेन करें तो हमको इसका इनडिफिनिट लाइफ दिखेगा। बहुत सारे ब्रिटिश स्ट्रक्चर्स जो हैं वो आपको आज भी उसी रूप में हमको खड़ा दिखता है। अगर हम मौर्य काल की बात करें तो मौर्य काल में अशोक स्तंभ जो आयरन पिलर है आपका सारनाथ का, वो यही स्टील तो है। ये आप देखिए इनडिफिनिट लाइफ तक अभी तक आपको खड़ा दिख रहा है, तो ये क्या है, इसका एडवांटेज है। साथ में अगर आप बात करें इसका हैंडलिंग करने का, इसको ट्रांसपोर्ट करने का, इसको इरेक्शन करने का, ये आसान है, ये ईजी है। अगर आप देखते होंगे कि आपके घर पे या आप कहीं भी बिल्डिंग, आपके अगल-बगल में अगर कोई बिल्डिंग बन रहा है तो उसको अगर इरेक्शन करना है वॉल्स का, कॉलम्स का, बीम का, तो उसमें ज़्यादा टाइम लगता है। पर यहाँ पे हमारा इरेक्शन क्या है, आसान है, क्योंकि इसको जो है हम लोग प्रीकास्ट पहले से ही बना करके हम लोग अलग-अलग सेक्शन को ला करके रखे हुए हैं। अगर इसकी हैंडलिंग की बात करें तो इसका हैंडलिंग भी ईजी है, हमारा हैंडलिंग भी ईजी है। ट्रांसपोर्टेशन एक डिफिनिट शेप का है, एक डिफिनिट साइज का है, तो हम उसको आसानी से ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। हमको हाईवेज़ पे, हमको रेलवेज़ में, हमको शिप्स पे, ये अलग-अलग हमको स्टील को ट्रांसपोर्ट करता हुआ नज़र आता है और हमको ये सारा का सारा एडवांटेज ये स्टील देता है। इन सब का और डिटेल्स हम आने वाले क्लास में आपको देंगे, जिससे आप इसका नोट्स बना सके, जिससे आप इस चीज़ों को अच्छे से समझ सके। ये सारा की सारी कहानियाँ हम लोग आगे बढ़ेंगे। अगर इसकी डिसएडवांटेज की बात करें, कोई भी चीज़ है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ वो परफेक्ट है, कुछ ना कुछ उसमें इम्परफेक्शन होगा। वो इम्परफेक्शन क्या है? वो इन्फेक्शन ये है कि इसका सिर्फ मेंटेनेंस कॉस्ट हमारा ज़्यादा है, हमको मेंटेन करने में इसमें ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ता है। कैसे? तो अगर हमको लॉन्ग टर्म के लिए अपने स्टील को यूज़ करना है तो उसमें रह रहा है कि उसमें पेंटिंग को देखना होगा, उसमें कोरोजन ना लगे इस चीज़ का ध्यान देना होगा, अलग-अलग केमिकल्स, अलग-अलग एडिटिव्स हम लोग यूज़ करके देखेंगे। और आप लोग एक प्रॉपर्टी जानते होंगे, अगर आपने मॉस सही से पढ़ा होगा तो उसमें एक स्ट्रेस रिवर्सल प्रॉपर्टी है। उस स्ट्रेस रिवर्सल प्रॉपर्टी के कारण क्या होता है कि हमारा स्ट्रेंथ जो होता है वो स्टील का रिड्यूस कर जाता है, हमारा स्ट्रेंथ जो होता है वो स्टील का रिड्यूस कर जाता है। तो ये हमारा सिर्फ दो डिसएडवांटेज हम बोल सकते हैं। इसके साथ अगर हम और बात करें तो और बहुत सारा का डिसएडवांटेज हमको देखने को मिलेगा, पर हमारे लिए उतना काम का नहीं है। हम अब कुछ क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो अभी तक हमने जिस टॉपिक को पढ़ा उसमें हम कुछ क्वेश्चंस देखेंगे। उसके पहले एक हमारे पास इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उस इंपॉर्टेंट पॉइंट को हम देखते हैं।
जैसे कि हमने कहा कि स्टील क्या है, एक अलॉय है हमारे आयरन एंड कार्बन का। हमारा अलॉय है आयरन एंड कार्बन का। अब ये कार्बन का क्या है, हमारा परसेंटेज है जो डिफरेंट डिफरेंट वेरिएशन में हम लोग यूज़ करेंगे। दूसरी पॉइंट जो हमारा इंपॉर्टेंट है वो है डेंसिटी। हमारे स्टील का डेंसिटी कितना होगा, तो हमारे स्टील का जो डेंसिटी है वो है seven eight five zero K G per metre cube. हमारे स्टील का जो डेंसिटी है वो है seven eight five zero K G per metre cube. मतलब एक मीटर क्यूब वॉल्यूम के लिए हमारे स्टील का जो वेट होगा वो होगा सेवन एट फाइव जीरो। और हम लोग एक चीज़ जानते हैं कि हमारा स्टील क्या होता है, इलास्टिक इन नेचर होता है। हमारा जो स्टील है वो इलास्टिक इन नेचर है, तो उसका मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी क्या होगा, तो ये मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी जो है वो है two point one into ten to the power five newton per M M square. अब ये मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी क्या होता है ये आपने पढ़ा होगा, आपने मॉस में देखा होगा कि मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी क्या है। वो क्या होता था, ये एक कांस्टेंट होता था, ये जो होता था हमारा एक कांस्टेंट होता था, और ये एक रेशियो होता था हमारा स्ट्रेस बाय स्ट्रेन का, जिसमें हम बोलते थे कि हुक्स लॉ को ये फॉलो करेगा। Hooke's law stress is directly proportional to strain. यहाँ पे ये जो टर्म है ये हमारा कांस्टेंट है, और यहाँ पे जितना टाइप का भी स्टील हम पढ़ेंगे, माइल्ड स्टील, हाई आपका H Y S D bar, T M T bars, इन सब का ये जो तुम आपका मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी रहेगा ये कांस्टेंट रहेगा, ये कभी भी चेंज नहीं होगा। अगर हम माइल्ड स्टील की बात करें तो माइल्ड स्टील का स्ट्रेंथ कितना होगा, तो हम बोलेंगे एफ वाई, उसको हम यील्ड स्ट्रेंथ बोलेंगे वहाँ पे, वो होता है 250 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। अगर हम बात करें H Y S D bar की, high yield strength deformed bar, ये डिफॉर्म्ड बार का जो हमको इसका स्ट्रेंथ मिलेगा ये मिलेगा 415 और 500, जिसको हम एफ ई 415 और एफ ई 500 के नाम से जानते हैं, और इसका जो यूनिट होगा वो होगा न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। इन सबको हम लोग डिटेल में नेक्स्ट क्लास में आगे देखेंगे। नेक्स्ट क्लास कराने से पहले हम लोग एक क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे कि हमारा, अब यहाँ पे क्वेश्चन है हमारा कि steel is an alloy of dash and dash. तो हम लोग शुरू से पढ़ते आ रहे हैं, अभी जब से मैंने क्लास स्टार्ट किया उसमें से देख रहे हैं हम लोग कि स्टील क्या है, अलॉय है हमारा आयरन एंड कार्बन का।
आयरन मीन्स एफ से इसको डिनोट करते हैं और इसको सी, आयरन एंड कार्बन। उसके बाद हमारे पास एक और क्वेश्चन है, डेड लोड। डेड लोड जिसकी हम बात कर रहे हैं, dead load is dash load, dead load is dash load. यहाँ पे डेड लोड क्या है, हमारा फिक्स लोड होता है। डेड लोड जो होता है वो फिक्स्ड होता है, ये कभी भी हमारा चेंज नहीं करता। जो भी हमारा सेल्फ वेट है, क्या तुम सेल्फ वेट को चेंज कर सकते हो? नहीं, हम सेल्फ वेट को चेंज नहीं कर सकते, वो फिक्स रहेगा। इसके बाद I S dash has a specified method for calculating seismic load. हमारा सेस्मिक लोड के लिए हम कौन सा I S use करते हैं, तो वो है हमारा one eight nine three. One eight nine three हमारा I S code है। ओके, तो ये कुछ हमारा आज का टॉपिक रहा। आज हमने सिर्फ एक इंट्रोडक्टरी क्लास आपको दिया है। आप लोग का डिमांड था कि हम लोग को स्टील कौन पढ़ाएगा, कौन कैसे क्या करेगा, तो मैं प्रशांत पीयूष आप लोग को स्टील आपके आने वाले लेक्चर से कंटिन्यू करूंगा। और आपके जितने भी डाउट्स हैं, आपको जो भी क्यूरीज आता है, आप बेहिचक अपने कमेंट बॉक्स में इसको कमेंट कर सकते हैं। आपका कोई भी फीडबैक जो होगा उसको हम लोग पॉजिटिव वे में लेंगे। आपको जो भी परेशानी होगी उन परेशानियों को हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। आपका जो भी क्वेरी है आपके सिलेबस से रिलेटेड, आपके क्वेश्चंस जो भी आएंगे उन सबको आसानी से आराम से हम लोग सॉल्व करेंगे। तो आज का क्लास आपका यहीं तक रहेगा, नेक्स्ट क्लास में हम लोग कंटिन्यू करेंगे।